Chapter one real numbers, ये चैप्टर में हमने क्या देखा और क्या पढ़ा। यदि हम एक्सरसाइज करने जा रहे हैं या फिर एग्जाम के लिए जा रहे हैं तो फायदा होगा जानने में कि समरी क्या है इस पूरे चैप्टर की। तो इस पूरे चैप्टर में सबसे पहली चीज आई थी Euclid division lemma, Euclid's division lemma. Lemma जैसे कि आप जानते हैं कि जो थ्योरम्स होते हैं उनको सपोर्ट के लिए लेमास होते हैं। तो given positive integers a and b, दो पॉजिटिव इंटीजर्स यदि ए और बी दिए हैं तो there exist whole number q and r. अगर आपके पास दो पॉजिटिव इंटीजर हैं ए और बी तो ऐसे होल NUMBERS होंगे क्यू और आर जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे, इस इक्वेशन को आपके सेटिस्फाई करेंगे। A is equal to b q plus r. ध्यान दीजिएगा पूरी एक्सरसाइज में ये चीज आपको जरूर यूज करनी है और बहुत यूज होगी, ये आपको बिल्कुल पक्का हो जाना चाहिए। और जो आर है वो जीरो और बी के बीच में लाई करेगा, यानी कि यदि आप ए को बी से डिवाइड करेंगे, ए को बी से डिवाइड करेंगे तो बी का बी को किसी Number से मल्टीप्लाई करेंगे ना, अगर ये बी से मल्टीप्लाई होके ए डिवाइड हो जाता है तो, तो ठीक है, आर जो है वो जीरो हो जाएगा। देखिए यहां पर जीरो कहा गया है। और अगर ये डिवाइड नहीं हो पाता ए पूरा तो कुछ रिमाइंडर बचेगा, यानी कि आपके पास ये डिविडेंड है, डिवाइजर है, क्वोशेंट है और ये रिमाइंडर है। अब यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम में देखें कि किस तरीके से ये चैप्टर में समझाया गया है। ये आपके यूक्लिड डिवीजन लेमा के तहत समझाया गया है, उस पर बेस्ड है। तो उसमें कहा क्या गया है, the HCF of any two positive integers a and b, HCF होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब HCF of, according to this, the HCF of any two positive integers a and b, जब ए ग्रेटर देन बी हो, ए बी से बड़ा हो, तो अगर हम अप्लाई करें, सबसे पहले हम अप्लाई करेंगे division lemma to find q and r. A और बी यदि आपको पता है तो क्यू एंड आर निकालेंगे, जहां पर आर जिस तरीके से हमने बात की आर या तो जीरो होगा और बी या बी या उसके बीच में होगा। अगर आर जीरो है, जैसे मैंने बताया कि रिमाइंडर जीरो है, इसका मतलब ये तो पूरा का पूरा डिवाइड हो गया, आर जीरो कर दीजिए आप। अगर आप जीरो जीरो कर देंगे तो यूक्लिड लेमा देखिए b a is equal to b q हो गया। तो अगर आर जीरो है तो Euclid lemma to Euclid's lemma to b and r, आप बी एंड are को डायरेक्ट यहां पर लगा सकते हैं। और बार बार इसको करते रहिए आप, यानी कि जब तक आर जीरो नहीं आए। समझ, मैं फिर से समझाने की कोशिश करता हूं कि आप a is equal to b q plus r पे लीजिए, डिवीजन शुरू करिए, अगर आर जीरो नहीं है तो आप फिर से लगाइए, और अगर आर अगर, अगर जीरो मिल गया तो the HCF is b, highest common factor b हो गया। अगर आपको आर जीरो नहीं, रिमाइंडर जीरो नहीं मिला तो फिर से आप ये स्टेप करिए, दोबारा लगाइए, इस स्टेप को दोबारा करिए। तो continue the process till the remainder is zero, तब तक डिवीजन करते रहना जब तक जो रिमाइंडर है वो जीरो ना हो जाए। तो divisor at this stage will be HCF A B, यानी कि highest common factor of A B. इसी तरीके से ये चीज भी लागू होती है कि HCF of A B will be HCF of B and R, यानी ए और बी, यानी कि जिस जो डिवाइड हो रहा है, जिस जो डिवाइड कर रहा है और जो डिवाइड कर रहा है और जो रिमाइंडर है, उन दोनों के एचसीएफ एक जैसे होंगे। तो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक इस चैप्टर में ये भी है, every composite number can be express as a product of primes, यानी कोई भी जो कंपोजिट Number है उसको आप प्राइम Number, प्राइम Number वो NUMBERS होते हैं या तो वो खुद से डिवाइड होते हैं या वन से डिवाइड होते हैं, तो उनको हम प्रोडक्ट ऑफ प्राइम की तरह दिखा सकते हैं। And this factorization is unique, यानी कि और किसी Number का ऐसा फैक्टराइजेशन नहीं हो सकता apart from the order in which the prime factors occur. यानी आप सेवन इंटू फाइव कर दीजिए, फाइव इंटू सेवन कर दीजिए, लेकिन होगा सेवन इंटू फाइव या फाइव इंटू सेवन ही एक Number के लिए। अगर पी प्राइम है, फोर्थ चीज इसमें बताई गई है इस चैप्टर में, यदि पी प्राइम है, प्री में जैसे मैंने प्राइम बताया आपको, प्राइम क्या होता है, जो अपने आप से डिवाइड होता है या फिर वन से डिवाइड होता है। And P divides A square, यदि कोई ए Number है और ए स्क्वायर करें और वो पी उसे डिवाइड कर देता है, then P divides Q also. और पी और क्यू क्या, क्या है यहाँ पर देखिए आप, पी और पी और क्यू क्या है यहाँ पर, ये वेरी NUMBERS हैं। P and Q divides where A is integer. अगर आप डिवीजन लेमा की तरफ देखेंगे तो अगर पी इज अ प्राइम और पी ए स्क्वायर को डिवाइड करता है तो पी क्यू को भी डिवाइड करेगा। और root two root three rationals इसमें डिफाइन किए गए हैं, रैशनल्स को ये चैप्टर में है। तो कैसे द और भी चीजें इसमें है, let x be a rational number whose decimal expansion terminates. X ऐसा रैशनल Number है जिसका डेसिमल जो है एक्सपेंशन टर्मिनेट हो जाता है, then we can express x in the form of p by q, यानी कि पी बाई क्यू यानी एक फैक्टराइजेशन फैक्टर है ना, मतलब ये ऊपर और ये नीचे, यानी ये एक पी बाई क्यू फॉर्म में है, यहां पर पॉइंट जरूर आएगा। And when P and Q are co-prime, then the prime factorization of Q is of the form 2 to the power n and 5 to the power n. ये भी आपके एग्जाम्पल में आएगा, यानी दो की घात नौ और पांच की घात नौ में अगर ये प्राइम फैक्टर, अगर P और Q को, को प्राइम है, where n m are non negative integers. इसी तरीके से let x be p by q, यानी ये a by b form के में है, p by q form में है, be a rational number such that the prime factorization of q is of the form 2 to the power n, 5 to the power m, where n m are negative integers. ध्यान दीजिएगा, रैशनल और इरेशनल में डिफरेंस देखिएगा आप। Then x has a decimal expansion which terminates. यहां पर डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट्स, यहां पर भी डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट्स। एक जगह बात हो रही है आपके प्राइम फैक्टराइजेशन की, यहां पर रैशनल Number की, और यदि x जो है p by q form में है और रैशनल Number है, such that the prime factorization of q is not of the form, अगर two, two to the power n और five to the power m form में है तो तो टर्मिनेट हो जाएगा, लेकिन अगर ये two to the power n और five to the power n के फॉर्मेट में नहीं है तो यहां पर ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग यानी रिकरिंग हो जाएगा। ठीक है साहब, ये दोनों चीज आपको समझ में आ गई होगी। तो ये है बेसिकली चैप्टर में बताया गया है।
एक और चीज यहाँ पर है कि अगर आपके पास पी क्यू आर यानी जो जो वैल्यूज हमने ऊपर देखी पी क्यू आर यहाँ पर देखिएगा, तो पी और क्यू और आर को यहाँ पर बताया गया है, क्यू है, आर है, पी है, पी वैल्यू है आपकी, तो उनको अगर देखा जाए तो H C F of P Q R या कोई भी Number तीन पी क्यू आर मान लीजिए आप, और LCM of P Q R तीन वैल्यू पर is not equal to P Q R. आपने देखा था कि H C F of P Q कोई भी वैल्यू ले लीजिए पी क्यू इंटू या कोई भी वैल्यू ए बी ले लीजिए, HCF of A B into LCM of A B will be equal to A into B, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। However the following result hold good, लेकिन एक चीज इसमें एक एक्सप्रेशन आप इसमें कर सकते हैं जिसमें एलसीएम यहाँ पर LCM of P Q R और एचसीएफ पी क्यू आर साथ में आप पी क्यू आर को ऊपर मल्टीप्लाई करें न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में HCF of P Q, Q R and P R. इसी तरीके से आप जब इसको रीअरेंज करेंगे तो ये वाली इक्वेशन बन जाएँगी। ये इक्वेशन आप ले सकते हैं। अगर एग्जाम में मान, मान लीजिए आपके तीन Number आ गए, ए और बी को तो आपको पता है HCF of A B into LCM of A B is equal to A into B, तीन आ गए तो क्या करेंगे, तो उसके लिए ये आपके पास है। ठीक है, होपफुली आपको ये समरी थोड़ी बहुत आइडिया लग गया होगा। तो इसी के को देखते हुए एक्सरसाइज जो है वो सॉल्व होगी।